हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी को मेरा नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं कक्षा छः विज्ञान और उड़ान के जितने भी कार्यपत्रक हैं इस अध्याय में शरीर में गति, तो इसे हम करेंगे बच्चों, ठीक है। तो बच्चों, अगर आप चैनल पर नए हैं या चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए बच्चों। चलिए शुरू करते हैं कार्यपत्रक ए। कार्यपत्रक एक में क्या है बच्चों कि ये कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपको पता है इनका आंसर। गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए कितने पैरों का प्रयोग करते हैं? कितने पैरों पर का, का प्रयोग करते हैं बच्चों? चार का करते हैं। कितने पैरों का? तो ये आंसर है इसका चार, ठीक है। तो चार लिख देना है। पक्षी कैसे गमन करते हैं, यानी पक्षी एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे जाते हैं? वो उड़कर जाते हैं बच्चों। कैसे जाते हैं? उड़कर जाते हैं पक्षी एक स्थान से दूसरे स्थान पे। फिर उसके बाद है सांप को चलते हुए देखा है कभी? सांप कैसे चलता है? रेंग कर चलता है बच्चों। रेंग कर का मतलब धरती के ऊपर ऐसे लिट के चलता है, उसके पैर तो होते नहीं, तो वो ऐसे ऐसे चलता है, उसे रेंग कर चलना कहते हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न आपने करने थे। फिर आगे मिलान करना है आपने। मिलान करने में क्या आ जाएगा कि गायें जो है वो कैसे चलती है? <coughs> तो वो पैर पे चलती है बच्चों। कैसे चलती है? पैर पे चलती है। सांप कैसे चलता है? पूरे शरीर से चलता है, रेंग कर चलता है वो। और कबूतर कैसे चलता है? कबूतर पंख से उड़कर चलता है। और मछली, मछली के फिन होते हैं, फिन का मतलब पंख होते हैं छोटे छोटे, जिनसे वो चलती है, ठीक है। फिर उसके बाद आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन। बच्चों, आपने शरीर का ध्यान से अवलोकन करें, बिल्कुल शांत बैठें, अपनी आंखों को बंद करके अपनी सांसों पर ध्यान दें। आप देखोगे कि सांस अंदर बाहर आ रही है और छाती भी कभी अंदर होती है कभी बाहर होती है। तो शरीर में होने वाली ऐसी दो गतियां बताओ जो आप महसूस करते हो जब आप आंखें बंद करके बैठ जाते हो। तो एक गति तो यही होगी, सांस हमारा चल रहा है, ठीक है। और दूसरी गति हमारे हृदय की धड़कन की है बच्चों, जो हमारा हृदय जो है पूरी उम्र बिना रुके बिना थके धड़कता है।
ठीक है, यानी सबसे ज़्यादा कार्य कौन करता है बच्चों? हमारा हृदय करता है। जब हमारा जन्म होता है तब से लेकर जब तक हमारी मृत्यु नहीं होती तब तक ये दिल हमारा बिना रुके बिना थके लगातार धड़कता रहता है बच्चों। ठीक है, तो ये दो तरह की गतियाँ आपने लिखनी है, हृदय की गति, फेफड़े या डायाफ्राम की गति। डायाफ्राम नीचे होता है, फेफड़े यहाँ होते हैं। फेफड़ों में हवा भर गई, डायाफ्राम नीचे से सिकुड़ जाता है और जैसे ही हवा यहाँ से निकलेगी तो नीचे डायाफ्राम बड़ा हो जाता है। ठीक है, तो डायाफ्राम और फेफड़ों की गति होती है, हृदय गति होती है। तो ये गतियाँ जो हैं हमारे शरीर में चलती रहती हैं बच्चों। अब ये बताना है कि खरगोश कैसे चलता है। फुदल फुदकना, खरगोश क्या करता है? फुदकता है। सांप रेंग के चलता है। टिड्डा कैसे चलता है? उड़कर। और मछली तैर के चलती है। तो ये आपने मिलान करने थे बच्चों, तो ये आपने कर लिए हैं। ठीक है, तो अगला पाठ आपके पास नौवां पाठ है बच्चों, तो ये नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए आपको thank you बच्चों, जय हिंद।